हे दोस्तों, welcome to study IAS। और आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Indian Space association के बारे में। देखेंगे आखिर इसके क्या सिग्निफिकेंस हैं, ये क्यों यूज़फुल है और इंडिया में इसका क्या रोल रहता है। और हम ये भी देखेंगे आखिर ये जो अब बताया जाता है कि सैटेलाइट बेस्ड कम्युनिकेशन क्या होता है, ये किस तरीके से यहाँ पे एसोसिएट करती है Indian Space association को। तो इसके बारे में हम लोग सब कुछ पढ़ने वाले हैं अपनी आज की वीडियो में। इन डिटेल मैं आपको बताऊंगा, अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा, जिससे कि आपको इस टॉपिक में कोई भी डाउट ना रह जाए। और अगर दोस्तों आपके कोई डाउट रह भी जाते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप आराम से अपने कमेंट हमसे पूछ सकते हैं, अपने सवाल पूछ सकते हैं। ओके, अब बढ़ते हैं वीडियो की तरफ, लेकिन उससे पहले आप सभी के लिए यहाँ पे न्यूज़ आती है Unacademy की तरफ से। Unacademy ने इस बार काफ़ी अच्छा प्रदर्शन दिखाया है अपने एग्जामिनेशन में UPSC CSE के में। यहाँ पे टॉप 20 के अंदर 7 रैंकर हैं, टॉप 50 के अंदर 15 और 170 से ज़्यादा बच्चों ने इस एग्ज़ाम को क्रैक करा है। ओके दोस्तों, तो अगर आप भी चाहते हैं कि आप भी इस एग्ज़ाम को क्रैक करें तो 13 अक्टूबर से नए बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं सभी अपकमिंग ईयर्स के लिए। तो जो बच्चे चाहते हैं कि वो एनरोल करें और अपनी तैयारी को बेहतर करें तो जाके वो यहाँ पे इन्हें एनरोल कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों, यहाँ पे 17 अक्टूबर को UPSC CSE Combat होने वाला है और हो सकता है कि यहाँ पे आपको मौका मिल जाए काफ़ी सारे प्राइजेस जीतने का और स्कॉलरशिप जीतने के लिए भी। ओके, आप हमारा इन्वाइट कोड STUDY IAS भी यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी सारे फीचर हैं जो कि आपको Unacademy प्रोवाइड करवा रहा है और अगर आप लोग यहाँ पे STUDY IAS code को भी यूज़ करते हैं तो आपको 10% का डिस्काउंट भी मिलेगा। ओके दोस्तों, तो बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ और देखते हैं Indian Space association के बारे में। दोस्तों सबसे पहले बता दूं मैं यहाँ पे कि Indian Space association को यहाँ पे लॉन्च करा है Monday को हमारे Prime Minister narendra modi के द्वारा। मैं बता दूं ये एक industry बॉडी रहने वाली है जो कि रिप्रेजेंट करेगी काफ़ी सारे stakeholders को हमारे Indian space domain के अंदर। इसके अंदर काफ़ी सारे मेंबर्स होने वाले हैं, जैसे कि Isro हो गया आपका Indian Space Research Organisation, Bharti Airtel हो गया, OneWeb हो गया, Tata Group's Nelco हो गया, L&T, MapMyIndia और काफ़ी सारे। तो ये सभी मिलके यहाँ पे Indian Space association के मेंबर बनते हैं। ओके दोस्तों, तो बता दूं कि आपको इतनी बात समझ में आ गई होगी कि Monday को हमारे Prime Minister narendra modi जी ने इसे लॉन्च करा है। नेक्स्ट बात करते हैं आखिर इसके क्या सिग्निफिकेंस रहने वाले हैं। तो दोस्तों आपको पता होगा कि अभी पिछले कुछ सालों से इंडिया के जो इंडिया की प्रोग्रेस रही है स्पेस सेक्टर के अंदर वो काफ़ी बढ़ चुकी है और इसका जो मेन आप कह सकते हैं जो प्राइमरली और जो आप कह सकते हैं जो हकदार है वो Isro रहा है, क्योंकि Isro ने काफ़ी कुछ यहाँ पे प्रोग्रेस करी है हमारे जो इंडिया के स्पेस सेक्टर है उसके अंदर। दोस्तों एक और बात बता दूं मैं यहाँ पे कि काफ़ी सारे प्राइवेट सेक्टर कंपनीज़ हैं, जो चाहे वो ग्लोबल की हो या डोमेस्टिक हो, वो अब हमारे Indian space domain के अंदर काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट दिखा रहे हैं। साथ ही साथ जितने आपके स्पेस बेस्ड कम्युनिकेशन नेटवर्क हैं वो भी आना चाहते हैं इंडिया स्पेस डोमेन के अंदर। तो ये काफ़ी अच्छी बात है कि अब बाहर से भी लोग और हमारे इंडिया में भी काफ़ी सारे लोग हमारे स्पेस में यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं और ये काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हैं यूज़फुल रहने वाला है ओवरऑल हमारी इंडिया पर भी। ओके, आगे बात करते हैं आखिर ये जो स्पेस बेस्ड कम्युनिकेशन नेटवर्क है वो किस तरीके से ग्रो हो रहा है और ये अब बातचीत में क्यों ज़्यादा रहा है। देखिए, काफ़ी ऐसी कंपनीज़ हैं, चाहे वो इंडिया की हो या इंटरनेशनल कंपनी हो, तो वो ये चाहती है कि वो अपने खुद के सैटेलाइट कम्युनिकेशन प्रोवाइड करवा सके और अपने आप कह सकते हैं यहाँ पे जो इंटरनेट कनेक्टिविटी है वो प्रोवाइड करवा सके एक रिटेल लेवल पे। इसके अंदर काफ़ी सारी कंपनी आती हैं, जैसे कि होगी स्पेस एक्स की स्टारलिंक, सुनील भारती मित्तल OneWeb हो गया, अमेजॉन्स प्रोजेक्ट क्यूपर हो गया, यूएस सैटेलाइट मार्कर जो ह्यूगस कम्युनिकेशन है वो हो गई। तो ये सारी आप कह सकते हैं कुछ कंपनीज़ हैं जो कि बिल्कुल सैटेलाइट कम्युनिकेशन जो है वो दिलवाते हैं। ओके, मैं बताऊं एक एग्जांपल के थ्रू पे, जो OneWeb है ये एक ऐसी बिल्डिंग है जो कि यहाँ पे इनिशियल कॉन्स्टिलेशन प्रोवाइड करवाती है, जिसके अंदर 648 लो अर्थ ऑर्बिट सैटेलाइट हैं और उसमें से बता दूं कि 322 सैटेलाइट जो है वो अभी ऑर्बिट में पहले से ही आ चुकी हैं। इसकी सर्विस जो है यहाँ पे अभी आर्कटिक रीजन में जैसे कि अलास्का, कनाडा, यूके में है, ये जल्द ही चालू हो जाएगी इसी साल। और आप कह सकते हैं 2022 के अंदर OneWeb जो है वो ऑफर करेगा हाई स्पीड और low latency connectivity service India में भी और बाकी दुनिया में भी। अगर हम लोग आगे बात करें स्टारलिंक और Amazon के बारे में, तो बता दूं कि ये काफ़ी ज़्यादा डिस्कशन में रहते हैं हमारी इंडियन गवर्नमेंट के साथ कि हमारी गवर्नमेंट इन्हें लाइसेंस दे दे और ये ऑफर कर सकें सैटेलाइट बेस्ड इंटरनेट सर्विसेज को। जो स्पेस एक्स है उसके बारे में ये जानना भी ज़रूरी है कि उसका ये मानना है या फिर वो चाहता ये है कि वो बना सके 12,000 सैटेलाइट का, और उसमें से बता दूं कि 1300 सैटेलाइट जो है वो पहले से ही वो भेज चुका है। एंड दोस्तों बात करते हैं आखिर ये सैटेलाइट जो है इंटरनेट के लिए क्यों इतनी इंपॉर्टेंट रही है और ऐसा क्या चीज़ है जो इन्हें खास बनाती है। तो देखिए, एक जो इंडस्ट्री एक्सपर्ट हैं वो ये मानते हैं कि जो सैटेलाइट इंटरनेट है वो काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है जब हमें ऐसे एरियाज़ में इंटरनेट प्रोवाइड करवाना पड़ता है जहाँ पे जो टेरेस्ट्रियल नेटवर्क है वो तक नहीं पहुँच पाता है। मतलब कि कुछ दूर दराज के गाँव हो गए, उस इलाके में हम लोग खुद के जो नेटवर्क हैं, जो कंपनी बड़ी बड़ी कंपनी हैं वो अपने नेटवर्क नहीं पहुँचा पाते हैं। तो अगर सैटेलाइट यूज़ होती है तो आप कह सकते हैं हर जगह पर यहाँ पर जो है नेटवर्क इंटरनेट पहुँचाया जा सकता है। इसके साथ साथ जो सैटेलाइट कम्युनिकेशन होती है वो एक तरीके से जो लिमिटेड यूज़ पे ही काम करती है और वो यूज़ कर पाते हैं कॉरपोरेट और जो आपके इंस्टीट्यूशन हैं वो वो भी अपने इमरजेंसी यूज़ पे। ओके, और यहाँ पे अगर इस तरह की चीज़ें देखने को मिलती है तो हम लोग कनेक्ट कर पाएंगे हमारे रिमोट एरियाज़ को जो कि अब तक किसी भी कनेक्टिविटी से कनेक्ट नहीं है। इस साल में अगस्त तक इंडिया की बात करूँ मैं तो इंडिया के पास मात्र 3 लाख जो है सैटेलाइट कम्युनिकेशन कस्टमर हैं। और अगर हम लोग कंपेयर करें यूएस और यूरोपियन यूनियन से तो यूएस के पास 45 लाख है और यूरोपियन यूनियन के पास 21 लाख है। तो आप एक तरीके से यहाँ पे कंपेयर भी कर सकते हैं कि भारत की क्या परफॉर्मेंस रह रही है अगर हम लोग सैटेलाइट कम्युनिकेशन कस्टमर की बात करें तो। भारत आप कह सकते हैं दुनिया का दूसरे नंबर पॉपुलेशन बेस्ड कंट्री है और इसके पास मात्र इतने से कस्टमर हैं जो कि इसके सैटेलाइट कम्युनिकेशन कस्टमर हैं। तो हमें इस पर भी काम करने की ज़रूरत है और इसीलिए ये इतना इंपॉर्टेंट हो जाता है।
एंड लास्ट दोस्तों ये बता दूं मैं कि जिस तरीके से इसके इतने फ़ायदे भी बताए जाते हैं, लेकिन ये भी है कि काफ़ी ज़्यादा क्राउड रहता है अगर हम लोग बात करें यहाँ पे ऑर्बिटल स्पेस के अंदर, क्योंकि आप कह सकते हैं हर दिन या फिर आप कह सकते हैं हर महीने यहाँ पे काफ़ी सारे लॉन्चेस देखने को मिलते हैं, जो कि एक आप कह सकते हैं कंसर्न की बात भी रहती है। ओके, तो ये थी पूरी वीडियो जहाँ पे अभी आपको पता लग गया होगा कि Indian Space Association का क्या काम है और हमारी जो इंडियन गवर्नमेंट है वो यहाँ पे किस तरीके से उनके साथ काम कर रही है। ओके, अगर अब भी आपके कोई डाउट रह जाते हैं तो कमेंट सेक्शन आप लोगों के लिए है, कमेंट कीजिए और अपने डाउट पूछिए। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ नाइस डे।